हेलो एवरीवन, तो अपनी मातृभाषा सीरीज का यह है आज वीडियो नंबर टू और जिसमें हम लोग करेंगे अलंकार। अलंकार पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा, बस एक वीडियो आपके लिए दैट्स इनफ। को पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा, मुश्किल से पाँच से दस मिनट में कॉन्सेप्ट आपका एक्सप्लेन कर दूंगा, फिर लगभग लगभग हंड्रेड क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो पूरी तरीके से आज आप अलंकार सीखने वाले हैं। चलिए समझते हैं अलंकार को। तो देखिए, जैसे अलंकार की बात करें तो पहले इसका संधि विच्छेद पूछा जाता है, क्या होता है? अलम धन कार। यहाँ पर अलम का मतलब होता है भूषण या फिर सजावट, ठीक है। और अगर देखा जाए तो इसके अगर जो अच्छा पूछा जाए कि अलंकार होता क्या है, तो अलंकार आप नॉर्मल सब लोग समझते भी होंगे, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से लेस इंपॉर्टेंट है कि मतलब जिस प्रकार आभूषण व्यक्ति की शोभा बता बढ़ाता है, उसी प्रकार अलंकार जो होता है वो काव्य की शोभा बढ़ाता है, सिंपल, ठीक है। कुछ ऐसे शब्द यूज किए जाते हैं जिससे काव्य की शोभा बढ़ जाती है। जब वो शब्द में यूज किया जाता है, है ना, तो उसे बोला जाता है शब्दालंकार। और जहां पर अलंकार अर्थ में यूज होता है उसको क्या बोलते हैं? अर्थालंकार। इस बिहाफ पे अलंकार मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, क्लियर है। अच्छा, एक और उभयालंकार होता है, इसको आपको नहीं पढ़ना है, बस इतना जानिए शब्दालंकार अर्थ है, यहीं से क्वेश्चन आपका बन जाता है। अगर मुख्य रूप से पूछा जाए तो दो ही होते हैं, और अगर दो ऑप्शन में नहीं है तीन है तो आप तीन लगा दीजिएगा, ठीक है। अच्छा, लास्ट में भी इस पर आते हैं। <clears throat> पहले समझते हैं शब्दालंकार। शब्दालंकार के मेनली आपके तीन भेद होते हैं, बट ये वक्रोक्ति भी इसी में रख दिया जाता है। तो समझते हैं शब्दालंकार में पहला है आपका अनुप्रास, यमक और श्लेष, ठीक है। अब मोटा मोटा समझ लेते हैं कि होता क्या है। जैसे अनुप्रास अलंकार की बात करें तो अनुप्रास अलंकार के जैसे ऐसा समझ लो एक ही वर्ण, ध्यान से समझिए, वर्ण की वर्ण की आवृत्ति बार बार हो रही है, वर्ण की बात मैं कर रहा हूं, है ना, वर्ण अक्षर की बात कर रहा हूं। जैसे तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, तो यहाँ पर ता वर्ण की आवृत्ति बार बार हो, आपसे कह सकते हो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार। मतलब वर्ण की बात करें तो अक्षर की बात करें तो आपका क्या हो, अगर बार बार आ रहा है तो वहां पर अनुप्रास अलंकार। और यमक की बात करें तो यमक में क्या होता है, शब्द की आवृत्ति होती है। शब्द शब्द मतलब जैसे पहले समझ लेते हैं, शब्द की जितनी बार आएगा उतना अर्थ लेकर आएगा। जैसे सिंपल सा एग्जांपल सबको पता होगा, कनक कनकती सौगनी मादकता अधिकाय, या पाए बोराय जग या खाए बोराय, ठीक है। तो यहाँ पर कनक जो शब्द है, कनक कनक दो बार आ रहा है ना, एक का अर्थ होता है सोना और एक का अर्थ हुआ है आपका यहाँ पर धतूरा। एक बार को खाने से लोग पागल होने लगते हैं जब धतूरा को, और अगर सोना बहुत ज्यादा मात्रा में आप आ जाए लोग तब भी पागल होने लगते हैं, ठीक है। तो ये यमक अलंकार हो गया। बाकी अभी मैं जब क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मैं आपको बताने वाला हूँ। श्लेष अलंकार, श्लेष का जो मतलब होता है, शाब्दिक अर्थ वो होता है चिपका हुआ, मतलब श्लेष का मतलब है एक ही शब्द आएगा, एक शब्द एक बार आएगा लेकिन उसके अर्थ बहुत सारे होंगे, ठीक है। जैसे इसके एग्जाम्पल की बात करें तो आपका सिंपल हो जाएगा, सुबरन को खोजत फिरे कवि व्यभिचारी चोर। तो इसके लिए सुबरन जो है यहाँ पर उसके तीन अर्थ हैं। कवि के लिए सुबरन के अलग अर्थ हैं और व्यभिचारी के लिए अलग अर्थ है और चोर के लिए अलग अर्थ है। कहने का मतलब यहाँ पर सुबरन का अलग अलग तीन अर्थ है, ठीक है। तो श्लोक भी आपका श्लेष भी क्लियर हो गया। अब अगर वक्रोक्ति की बात किया जाए, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं लिख दिया, हो सकता है पूछ ले कभी कभी, एग्जाम्पल में मैं करा दूंगा एग्जाम्पल। वक्रोक्ति का मतलब बात कही कुछ और जाए और समझ कुछ और लो, ठीक है। सिंपल सी बात है कि मतलब मैंने कुछ और कहा और समझ कुछ और लिया, रिएक्शन कुछ और हो गया, तो वहां पर कौन सा अलंकार? वक्रोक्ति। एग्जाम्पल में बहुत सारे कराऊंगा प्रैक्टिस, वहां से हो जाएगा। अर्थालंकार, जहां पर अर्थ में क्या हो रहा, जहां पर अलंकार अर्थ में हो, ठीक। अब इसमें देखिए, इसमें बहुत सारे पूछे जाते हैं। उपमा, बहुत एक शॉर्ट से शॉर्ट तरीका मैं बताऊंगा, अभी एग्जांपल देखना तब मजा आएगा। उपमा, उपमा में उपमा का मतलब उपमा अलंकार वहां पर होगा जहां पर तुलना की जाएगी, और तुलना के साथ साथ आपको देखना है सासी अगर कहीं पर आ रहा है तो वहां पर उपमा अलंकार हो जाएगा, ठीक है। उत्प्रेक्षा की बात करें तो उत्प्रेक्षा के लिए सिंपल दिमाग में रखना, मानो आ रहा हो, जानो आ रहा हो, या मानो जानो, इस हिसाब से अगर कोई आपके वर्ड शब्द आ रहे हैं तो समझ जाना, या फिर मोटा मोटा समझ लो उत्प्रेक्षा में कुछ ना कुछ कल्पना की जाएगी, मतलब या तो ये आ जाएगा और या तो कल्पना की जाएगी, इस हिसाब से आपको पढ़ने पर सेंटेंस पता चल जाएगा, ठीक है। अभी देखना कितने सेकंड्स में आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे। रूपक अलंकार, अगर रूपक की बात करें तो रूपक में क्या होता है, दो व्यक्तियों के बीच इतनी ज्यादा समानता हो जाती है कि हम उसको अलग नहीं कर पाते हैं, ठीक है। जब वो आप सेंटेंस पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा कि जब आप पढ़ोगे लगेगा उपमेय में उपमान की बहुत अधिक क्या होती है, समानता होती है। अभी बताता हूं उपमेय उपमान क्या होता है, ठीक है। तो उस बिहाफ पे यहां पर मैं लिख लिया उपमेय उपमान के लिए, तो ऐसा समझ लो कि दो व्यक्तियों की बहुत अधिक समानता होती है और कहीं कहीं पर आपको योजक चिन्ह, ये एकदम हंड्रेड परसेंट रूल नहीं है, ज्यादातर केस में अगर योजक चिन्ह मिल रहा है, ऑप्शन से क्लियर नहीं हो पा रहा है तो आप ये लगा के आगे बढ़ सकते हो, अभी ऑप्शन में क्लियर होगा जब क्वेश्चन कराऊंगा। विभावना, विभावना अलंकार होता है, यहां पर बिना किसी कारण की कोई बात कह दी जाती है, तो बिन पद चले सुने बिन काना ऐसा करके कोई है, उसको अभी मैं कराऊंगा, ठीक है, वो विभावना का बहुत इंपॉर्टेंट है। भ्रांतिमान, भ्रांतिमान अलंकार वहां पर होता है जहां पर भ्रम की स्थिति पैदा हो जाती है, ठीक है, वो आप सेंटेंस पढ़ोगे आपको लगेगा यार यहाँ पर तो कंफ्यूजन है, वहां पर भ्रांतिमान। संदेह अलंकार निश्चय ना कर पाना, इसका सबसे फेमस है, इसमें बहुत कंफ्यूजन होती है, जो है मतलब सारी बिच नारी है कि नारी बिच सारी है, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है, ठीक है, तो संदेह अलंकार वहां पर होता है। कुछ लोग भ्रम लगा देते हैं जबकि एकदम गलत हो जाता है, ठीक है, तो निश्चय ना कर पाना ये इसका मतलब होता है। अभी मैं एग्जाम्पल में बताऊंगा। असंगत, असंगत अलंकार होता है करे कोई और और समस्या किसी और को हो जाए, ठीक है, मतलब कर कोई और रहा और समस्या किसी और को हो जाएगी, इसमें कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पर कहना कुछ और होता है, समझा कुछ और जाता है, लेकिन यहाँ पर असंगत के लिए होता है करे कोई और और समस्या किसी और को हो जाती है, ठीक है। अच्छा, मानवीकरण, अब जैसे आपके इसको ऐसा समझ लो पड़ोसी में कोई गाना बहुत तेज बजा रहा है तो क्या हो रहा है, कर कोई और रहा है और समस्या आपको हो रही है, ठीक है, तो उस हिसाब से समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। अच्छा, और यहाँ पर बात कुछ और वाले के लिए तो ऐसे ही इससे उसका कोई लेना देना खास है नहीं, अगर जो रिलेट कर पाओगे, ठीक। अच्छा, मानवीकरण की बात करें, अगर मानवीकरण की बात किया जाए तो निर्जीव को सजीव की तरह दिखाया जाता है, ठीक है, मतलब नॉन लिविंग को लिविंग की तरह अगर प्रेजेंट किया जा रहा है तो वो क्या होता है, मानवीकरण अलंकार। विरोधाभास, विरोधाभास क्या होता है, बस ऐसे नॉर्मल समझ लो, वास्तविक विरोध ना होकर बस आभास होता है, मतलब आपका कोई डायरेक्टली विरोध नहीं करेगा, बस आपको आभास होगा कि ये शायद मेरा विरोध कर रहा है, ठीक है, ऐसे कुछ फ्रेंड्स भी होते हैं, ठीक है, तो उस हिसाब से आप समझ सकते हैं विरोधाभास, ठीक। अच्छा, ये तो हो गया आपका नॉर्मल अलंकार, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। अलंकार इतना दैट्स इनफ होता है। अब समझ लो ये उपमेय उपमान ये सब समझ में नहीं आता, कहीं साधारण धर्म लिखा होता है, इन सब का मतलब क्या होता है वो समझते हैं। तो लिखा है एग्जाम्पल, प्रात नभ था बहुत नीला शंख जैसे, ठीक है, तो इस लाइन को पढ़ने पर आपको दो तीन चीजें क्लियर होंगी। अब जैसे यहाँ पर उपमेय क्या होता है, तो उपमेय जो होता है जिसका वर्णन किया जाता है, जैसे सब्जेक्ट की तरह आप दिमाग में रख सकते हो, जिसका वर्णन किया जाता है वो क्या होता है, उपमेय होता है, ठीक है। अच्छा, उपमान क्या होता है, जिससे तुलना की जाती है, उपमान होता है जिससे तुलना की जाती है। एग्जाम्पल पे आ जाओ, जैसे नभ की तुलना शंख से की जा रही है, तो नभ यहां पर सब्जेक्ट हो गया, उपमेय हो गया।
शंख जो हो गया उससे तुलना की जा रही है तो वो क्या हो गया, उपमान हो गया, ठीक है। साधारण धर्म जो होता है वो क्या होता है, कॉमन होता है। जैसे यहाँ पर नभ को भी बताया गया है नीला और शंख को भी बताया गया है नीला, तो उस बिहाफ पे यहाँ पे साधारण धर्म जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, नीला हो जाएगा, क्लियर। और जैसे आपका तुलनात्मक शब्द है, इसको वाचन भी वाचक भी बोलते हैं, ठीक है, वाचक शब्द या फिर तुलनात्मक शब्द, ठीक है। तो अलंकार में इससे ज्यादा कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं होता है। आप इतना अगर ध्यान से कॉन्सेप्ट समझें, अब आप खाली प्रैक्टिस की जरूरत है जो मैं आपको कराऊंगा। आपको वीडियोज बहुत मिल जाएंगे यूट्यूब पर ये कॉन्सेप्ट की, है ना, वो भी सब एक जगह पे तो बहुत कम जरूरत है, ज्यादातर लोग यही तीन बताते हैं और ये चार बता देते हैं, उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक, ठीक है। मैंने आपको हर अलग एक अलंकार बताया, किसी भी एग्जाम को देने जाओ इससे बाहर अलंकार नहीं पूछा जाता, 99.9। और एक आध दो अलंकार होते हैं बट वो पूछे नहीं गए हैं, ठीक है, तो मैं बताया भी नहीं उसको, ठीक है। अच्छा, तो चलिए अब हम लोग करते हैं क्वेश्चन की प्रैक्टिस। अलंकार पे जितने भी प्रीवियस ईयर पूछे गए सारे लगभग हंड्रेड के अप्रॉक्स हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं।
तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। मैंने 100 प्लस क्वेश्चन आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए लिया हुआ है और ये सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए एक एक करके सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हैं। ओके, तो पहला क्वेश्चन है, तो पर बा, बारो उर्वशी सुन राधिके सुजान, तू मोहन की उर्वशी हो उर्वशी के समान, ठीक है। अब क्वेश्चन पढ़ने के बाद तुरंत हल्का से जैसे ही क्वेश्चन पढ़ो तुरंत ऑप्शन पे चले आया करो। अब ऑप्शन पे अगर आप ध्यान से देखें तो ये पहला ऑप्शन है क्या, अनुप्रास। तो अनुप्रास तो ये होगा नहीं, क्यों? क्योंकि अनुप्रास में वर्ण की आवृत्ति हो रही है। अगर आप यहाँ पे देखो तो उर्वशी, उर्वशी एक शब्द है, यहाँ भी उर्वशी एक शब्द है, कहीं ना कहीं शब्द की आवृत्ति हो रही है और शब्द की आवृत्ति बहुत अच्छे से हमें पता है किसमें होती है, यमक अलंकार में होती है। तो ये कौन सा सही होगा, यमक अलंकार। बट हमें और भी ऑप्शन देख लेना। श्लेष, श्लेष तो ऐसे भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर एक शब्द एक ही बार आता है, अर्थ उसके अलग अलग होते हैं। रूपक भी नहीं है क्योंकि योजक चिन्ह वगैरह भी जैसा दिख नहीं रहा है। तो कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा बी वाला, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पीपर पात सरस मन डोला। ये मैंने आ, हाँ, पीपर पात सरस मन डोला। तो अगर आप यहाँ पर देखो पीपर पात, अब देखो इसमें ऑप्शन की तरफ हम लोग जाते हैं और ऑप्शन से करने की कोशिश करते हैं। तो उत्प्रेक्षा हो सकता है, अभी कंफर्म नहीं कहा जा सकता, और अनु रूपक तो नहीं होगा, एकदम कंफर्म है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं कि मतलब एक ही शब्द है और मतलब उस हिसाब से यहाँ पर योजक चिन्ह भी नहीं दिख रहा है, तो ये भी नहीं होगा। अच्छा, अतिशयोक्त, अतिशयोक्त कुछ बढ़ा चढ़ाकर तो इसमें कहा नहीं जा रहा है। उपमा हो सकता है यहाँ पर, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो पीपर के पत्ते के हिलने डुलने की तुलना किससे की गई है, मन के डोलने से, है ना। पीपर पात मर, पीपर पात सरस मन डोला, तो पीपर के पत्ते की तुलना जो है, जैसे पीपर का पक्का हिलता डुलता है उसकी तुलना मन के डोलने से की गई है, तो ये upma alankar मेरे हिसाब से होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर आंसर मैच करा लेते हैं। जी हाँ, एकदम सही है, upma alankar. रीजन मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। यहाँ पर उपमा दी जाती है किसी चीज़ से। अगला है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर ध्यान से देखिए तो ये क्या कर रहा है, मुदित महीपति मंदिर आए सेवक सचिव सुमंत बुलाए, ठीक है। यहाँ पर कौन सी, तो यहाँ पर उपमा तो दी नहीं जा रही किसी चीज की, रूपक अलंकार जैसा भी कुछ यहाँ पर नहीं दिख रहा। यहाँ पर मुंह माँ माँ देखो दो तीन बार आ रहा है, तो मैं इसको किधर लेकर जाऊंगा, अनुप्रास अलंकार की तरफ लेकर जाऊंगा। और यहाँ पर वर्ण की कोई शब्द की आवृत्ति हो नहीं रही तो यमक अलंकार भी नहीं होगा, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आओ देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चरण धरत चिंता करत चितवत चारिउ ओर सुबरन को खोजत पिरै कब व्यभिचारी चोर। ये मैंने एग्जांपल में जब आपको कॉन्सेप्ट बता रहा था तब भी बताया था, सुबरन को खोजत पिरै कवि व्यभिचारी चोर। तो यहाँ पर सुबरन के तीन अर्थ हैं, एक कवि के लिए है और एक व्यभिचारी के लिए है और एक किसके लिए है, चोर के लिए है, ठीक है। कवि, कवि के लिए सुंदर वर्ण हो जाएगा मतलब अक्षर, और व्यभिचारी के लिए सुंदर रंग हो जाएगा, ठीक है, ऐसा है। और चोर के लिए शायद सोना हो जाएगा, ठीक है। इसका अर्थ में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, बट ये कंफर्म हो गया कि कौन सा अलंकार है। तो यहाँ पर आपका कौन सा है, श्लेष अलंकार है। कौन सा, श्लेष। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सुवर्ण के तीन अर्थ बताए गए हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। वैसे भी यमक तो होगा नहीं, वैसे भी समझ सकते हो बिना अर्थ जाने भी, क्योंकि वर्ड के शब्द की आवृत्ति हुई नहीं। उपमा मतलब कुछ ऐसा कहा नहीं गया, रूपक भी होगा नहीं, ठीक। तो ये ए करेक्ट हो जाएगा। अगला आ जाओ, अगला है आपका तीन बेर खाती सो, तीन बार खाती सो वे तीन बैर खाती, ठीक है। अच्छा ये कुछ मुझे लग रहा है गड़बड़ लिखा हो क्या, तीन बेर, अब यहाँ पर मुझे तीन बैर नहीं होगा, ये बेर ही होगा। तीन बेर खाती तीन बेर सोती, ऐसे करके होता है ये, तो बैर नहीं होगा। बहरहाल यहाँ पर तीन बेर और तीन बेर आती है, आ रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये किसकी तरफ हमको इशारा कर रहा है कि मतलब कहीं ना कहीं हमको ये वर्ण की आवृत्ति हो रही है यहाँ पर। अब नहीं, वर्ण कहाँ हो रहा है, तीन बेर, ये तो एक अपने आप में शब्द है ना, तीन बेर यहाँ पर शब्द की आवृत्ति हो रही है, तो अनुप्रास तो होगा नहीं क्योंकि वर्ण की आवृत्ति देख नहीं रहे। श्लेष भी नहीं है क्यों, तीन बेर तीन बेर आ रहा है, तो ये कहीं ना कहीं किसकी तरफ इशारा कर रहा है, यमक अलंकार की तरफ इशारा कर रहा है, मतलब ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला आ जाओ, अगला क्या कह रहा है, अगला अगर ध्यान से पढ़िए तो उसमें है आपका चरण कमल बंदो हरिराई, ठीक है। तो चरण कलम कमल बंदो हरिराई रफली मैंने पढ़ लिया। उपमा मतलब किसी चीज़ की उपमा तो दी नहीं जा रही, तो ये होगा नहीं। अब रूपक हो सकता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर मुझे योजक चिन्ह दिख गया, तो रूपक होने के लगभग लगभग चांस है, बट आगे ऑप्शन पे भी जाऊंगा। श्लेष कुछ ऐसा लग ही नहीं रहा, अतिशयोक्ति बढ़ा चढ़ाकर कोई बात कही नहीं गई है, तो रूपक ही आपका करेक्ट होगा, ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करता हूँ। अगला क्वेश्चन है आपका, आ, उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने लगा उनका, तनु, तनु कांपने उनका लगा, मानो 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 मिल गया ना, मानो मानो मनो जानो, ये सब किसमें बताया बताया था मैंने, तो आपको अच्छे से याद होगा, उत्प्रेक्षा में बताया था। तो मानो मानो दिख गया तो तुरंत ये क्या हो जाएगा, उत्प्रेक्षा हो जाएगा। आगे जाने की कोशिश मत करिएगा क्योंकि कोई मतलब नहीं है, आपको आंसर पता चल चुका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ये देखिए सब कुछ प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। निम्नलिखित वाक्यों में से शब्द अलंकार को चिन्हित कीजिए। तो मैंने आपको बताया सर्पा शब्द अलंकार में कौन कौन सा होता है, अनुप्रास, यमक, श्लेष। तो यमक यहाँ पर, अच्छा शब्द अलंकार को चिन्हित करना, तो शब्द अलंकार इसमें यमक उस हिसाब से आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि शब्द अलंकार मैंने बताया है अनुप्रास होता है, यमक होता है, श्लेष होता है, वक्रोक्ति होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात।
तो नेक्स्ट है आपका question number nine. Question number nine, चलो ध्यान से पढ़ते हैं क्या कर रहा है। नीचे लिखे हुए शब्दों में से कौन सा रूपक अलंकार से संबंधित है। तो ध्यान से देखते हैं, बस रूपक अलंकार आते ही दिमाग में आना चाहिए एक तो योजक चिन्ह, और दूसरा आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि दो व्यक्तियों के बीच बहुत अधिक समानता होती है, मतलब समानता बहुत ज़्यादा होगी, अलग करना पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसमें इस वाक्य को, सेंटेंस को पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। इसका मुख चंद्रमा के समान है, समान है मतलब कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, अलग किया जा सकता है। चंद्रमा के समान, चंद्रमा इसके मुख के समान है, ये भी अलग किया जा सकता है। बट अगर ध्यान से पढ़ो सी वाला ऑप्शन, तो इसमें क्या कह रहा है, इस सी वाले में कह रहा है इसका मुख ही चंद्रमा है। अब बताओ क्या इसमें अलग अलग कर पाओगे? कोई चीज़ कह दिया कि यही है, कंफर्म हो गया, तो अलग कर पाना बहुत ही मुश्किल है, क्या नामुमकिन है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, उस भी आपका ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक।
क्लियर। चलिए नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट अगर ध्यान से पढ़ो तो क्या है, टेन तरिन तंजर तक तमाल तरुवर बहुत छाए। तो यहाँ पर ध्यान से देखो ता वर्ड की आवृत्ति क्या हो रही है, बार बार हो रही है, ता वर्ड की आवृत्ति बार बार, तो कौन सा अनुप्रास अलंकार हो जाएगा, ये तो एकदम आसान हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, अगर ध्यान से पढ़िए तो नेक्स्ट है आपका नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कल क्रांति थी, ठीक है। तो नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद की कल क्रांति थी, इसमें कौन सा अलंकार अलंकार है? तो अगर हम ध्यान से देखें तो उपमा अभी हो सकता है, मैं इसको कंफ्यूजन में हूँ। रूपक, रूपक तो हो सकता है, ये भी थोड़ा सा मतलब यहाँ पर योजक चिन्ह दिख रहा है तो रूपक की तरफ भी हम जा, श्लेष तो ऐसा कुछ लिख नहीं रहा है, ये तो होगा नहीं, उत्प्रेक्षा भी नहीं है, मानो मनो जानो नहीं है, ठीक है। अब रूपक और उपमा में थोड़ी सी कंफ्यूजन है, अब उसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं क्या है। अब योजक चिन्ह से तो मैंने कहा था एकदम कंफर्म नहीं कर सकते कि योजक चिन्ह से होगा, और यहाँ पर समानता भी नहीं कोई दिख रही है कि नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल, बल्कि यहाँ पर सा सी दिख रहा है, तो सी दिख रहा है ना यहाँ पर, तो सी दिख रहा है तो इसका मतलब किसकी तरफ लेकर जा रहा है, उपमा की तरफ लेकर जा रहा है, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, मतलब किसी से कंपेयर किया जा रहा है, ठीक है। अगला अगला अगर आप ध्यान से पढ़िए तो यहाँ पर क्या है, शेष महेश गणे, गणेश दिनेश सुरेश जाहि निरंतर गावे, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर ध्यान से देखो तो सा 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 कई बार आ रहा है ना, तो वर्ण की आवृत्ति मतलब कौन सा अलंकार, अनुप्रास अलंकार, क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, फूले कांस सकल मही छाई जनु बरसा ऋतु प्रगट बुढ़ाई, ठीक है। अब इसमें कौन सा अलंकार है ये पूछा आपसे जा रहा है, ठीक है। तो जनु, जनु जानो आ गया ना, जनु ध्यान से देखो तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, तो कुछ जानने की जरूरत ही नहीं है, उत्प्रेक्षा हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट अलंकार की बात करते हैं। नेक्स्ट अलंकार क्या होता है, सॉरी नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो क्या है, डी ऑप्शन भी देख लेते हैं। अगला है आपका रूप, रूपक अलंकार क्या होता है, मैंने आपको ऑलरेडी डेफिनेशन बता दिया है, उपमेय उपमान ये सब अच्छे से बता दिया है, ठीक है। अब आपसे कहा जा रहा है कि क्या होता है, तो देखो जब बहुत अधिक समानता होती है, मैंने बताया ना कि उपमेय उपमेय और उपमान के अभेद में, मतलब उसमें अलग अलग आप नहीं कर सकते, ठीक है। तो वहां पर क्या होता है, रूपक अलंकार होता है, अभेद होता है, ठीक है। शब्दों के बीच बहुत ज्यादा घनिष्ठता होती है कि उनको अलग कर पाना बड़ा मुश्किल होता है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल हुए। अब आप खुद आपसे इसको समझिए, श्याम रंग मतलब क्या, काले से रिलेटेड बात कर रहा है, और उज्जवल, उज्जवल मतलब कहीं ना कहीं प्रकाश की तरफ बात कर रहा है, तो श्याम मतलब अंधेरा, उज्जवल मतलब प्रकाश, तो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, ये विरोध की बात कर रहा है, तो विरोध की बात कर रहा है तो अगर तो कौन सा हो जाएगा, विरोधाभास हो जाएगा। मानो मन जानो तो कहीं तो दिख नहीं रहा तो उत्प्रेक्षा होगा नहीं। योजक चिन्ह से डायरेक्ट, अच्छा योजक चिन्ह तो देंगे ही, यमक भी नहीं होगा, क्यों, क्योंकि शब्दों की आवृत्ति नहीं, उपमा सासी से नहीं दिख रहा तो विरोधाभास की तरफ ही हम जाएंगे, ठीक। चलिए अगला, अगला कौन सा है, सिक्सटीन, सिक्सटीन है आपका, कह रहा है सिर झुका तूने नियत नियत की मान ली यह बात, स्वयं ही मुरझा गया तेरा हृदय जलजात, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा विजिबिलिटी में दिक्कत हो रही है, तो इसमें कौन सा अलंकार है ये पूछ रहा है, तो ऑप्शन पे मुझे जाना पड़ेगा। बहरहाल सिर झुका तूने नियत की मान ली यह बात, स्वयं ही मुरझा गया तेरा हृदय जलजात, ठीक है। तो ऑप्शन पे जाएंगे तभी थोड़ा सा क्लियर कर, कर मिलेगी। सिक्सटीन, हाँ चलिए, तो इसमें अगर हम ध्यान से देखें तो ऐसे तो क्लियरिटी तो थोड़ा सा नहीं हो पा रही है, बट अगर ऑप्शन पे अगर जाएं तो अनुप्रास तो होगा नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई जैसे वर्ड की आवृत्ति तो दिख नहीं रही थी। और अगर हम श्लेष की बात करें तो श्लेष भी नहीं होगा, क्यों? यहाँ पर योजक चिन्ह दिख रहा है तो हम योजक चिन्ह की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। तो योजक चिन्ह की तरफ जाने के लिए हमें रूपक होना चाहिए। रूपक क्या है ऑप्शन में? जी हाँ, रूपक है, ठीक है। तो एक दो बार आप उसको पढ़ेंगे तो आप क्लियर कर पाएंगे। चलिए, तो रूपक आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला है आपका, अगला आपका है जो उपमेय में उपमान का आरोप होने पर कौन सा अलंकार होता है। तो ये आपको दिमाग में ऐसे ही बैठा लेना है, अपउन्नति होता है। क्या होता है? अपउन्नति, ठीक है। तो ये आपको डायरेक्ट दिमाग में बैठा लेना है। संभावना, संभावना अगर होती है उपमेय उपमान की संभावना अगर जो होती है तो वहाँ पर उत्प्रेक्षा होता है। क्या होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार, ठीक है। देखो जब आरोप होता है उपमेय में अपमान का मतलब बहुत घनिष्ठता होती है, तो वहाँ पर मैंने आपको क्या बताया कि होता है, वहाँ पर आपका होता है रूपक अलंकार होता है, ठीक है। और अगर आरोप होता है तो ये उपन्यत होता है, और अगर संभावना होता है तो उत्प्रेक्षा होता है। ये तीन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, समझ लीजिए, ठीक है। अच्छा, 19 पे आ जाइए। अभेद, देखिए अभेद आ गया ना, जब अभेद कर सकते हो तो कौन सा हो जाएगा? रूपक अलंकार हो जाएगा, ठीक। तो समझ गए होंगे, जब अभेद होगा तो रूपक होगा, संभावना होगा तो उत्प्रेक्षा होगा, और जस्ट इसके ऊपर एक है आपका आरोप होने पर क्या होगा? अपउन्नति होगा, ठीक। तो क्लियर हो गया होगा, तीन क्वेश्चन ये बनता है। अब ये देखो रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार आ रहा है। तन तन तत्माल तरुवर बोचाय कौन सा होगा? अनुप्रास अलंकार, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है आपका क्या? अगला है आपका चरर मरर खुल गए अरर स्वफुटों से, ठीक है। इनमें कौन सा अनुप्र-, कौन सा अलंकार है, ऐसा कुछ पूछ रहा है। तो यहाँ पर रा रा आ रहा है बार बार, तो कहीं ना कहीं अनुप्रास की तरफ ये संकेत कर रहा है, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा, ठीक है। आई थिंक आप चीज़ों को एंजॉय कर रहे होंगे, चीज़ें आसान है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। अगला क्या है आपका? बड़े नहूजे गुनन बिन वरद बड़ाई पाए, कहत धतूरे सो कनक गहनो गढ़ो न जाए। और उसके बाद क्या है प्रत्युत, इसमें कौन सी, कौन सा अलंकार है? तो इसमें कुछ है, जैसे देखो अतिशयोक्ति, मतलब बढ़ा चढ़ा कर तो कोई बात की नहीं गई है, अतिशयोक्ति होगा नहीं। अब इन दोनों के बारे में आपको अभी मैं बताया नहीं हूँ, तो इसको लिए आपके लिए थोड़ी सी दिक्कत होगी, और विरोधाभास नहीं होगा, इससे भी नहीं होगा, ठीक है। तो इन्हीं दोनों में से आप कोई भी एक टिक करके आप ले सकते हैं, इसको मैं लास्ट में बता दूंगा इन दोनों अलंकार को, ठीक है। तो अभी आप इसके लिए होल्ड किए रहिए, लास्ट में मैं बताऊँगा, ठीक। अगला, अच्छा अगर मैं भूल जाऊं तो आप कमेंट कर दीजिएगा, वैसे मैं स्लाइड लगाया हूं। चरण कमल बंदो हरिराई, इसमें कौन सा अलंकार है, ऐसा कुछ आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो चरण कमल उपमा तो की नहीं जा रही, बढ़ा चढ़ाकर बात की नहीं गई, श्लेष एक ही शब्द है नहीं, रूपक की तरफ इशारा कर रहा है, क्यों? क्योंकि बीच में योजक चिन्ह दिख रहा है, तो ये रूपक की तरफ जा सकता है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो सकता है। अलग अगला आ जाइए, अगला है आपका, मैं कई बार बता चुका हूँ, कनक कनक तीसोगुनी मादत्याधिका वापाय बौराएगा या पाए बौराए, ठीक है। तो इसमें कहीं ना कहीं यमक अलंकार है, क्योंकि कनक शब्द दो बार आ रहा है, ठीक। अगला, अगला है आपका, अगला ध्यान से देखिए, तो नवल सुंदर श्याम शरीर, इसमें कौन सा अलंकार है? तो ये आप में इसमें होता है उल्लेख अलंकार होता है, ठीक है। ये आप, ये अब ये भी आप ऐसे ही डायरेक्ट रख लीजिए दिमाग में, क्योंकि इसमें ये क्वेश्चन ज़्यादा बार तो नहीं पूछा गया, एक दो बार पूछा गया है, इसके बारे में मैं ज़्यादा आपको बताया नहीं हूँ, लास्ट में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए ओके, तो ये देखिए बस एक बार पूछा गया, वो भी स्टेनोग्राफर में, इतना इंपॉर्टेंट ये है भी नहीं, ठीक है। तो देखते हैं, अगर एक आध जगह और दिखा तो बता दूंगा आपको, ठीक, तो उल्लेख हो जाएगा। अगला 25 के बाद 26, 26 चलिए देखते हैं क्या है।
Twenty six, just a minute, ये रहा आपके सामने ट्वेंटी सिक्स। चलिए देखते हैं क्या है इसमें। क्या है आपका, दिवा दिवसावसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही है, वह संध्या संध्या सुंदर परी सी धीरे धीरे। अच्छा, मतलब कहीं ना कहीं दिवावसान का समय मेघा मेघमय आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदरी परी सी, सासी दिख गया ना, तो सासी दिख गया तो कहीं ना कहीं किसकी बात कर रहा है, उपमा अलंकार की ये बात दिख रहा है। कहना यहाँ पर सी देखिए, डायरेक्ट योजक चिन्ह पे मत जाइएगा, योजक चिन्ह जब भी आए तो थोड़ा सतर्क होके, यानी कि देखते ही योजक चिन्ह लगा दो, बट सासी आ जाए तो वो हंड्रेड टेन परसेंट डन होता है कि वो उपमा ही होगा, ठीक है। इससे इसकी तुलना की जा रही है किस हिसाब से वो उतर रही है, ठीक। अगला अंक, अगला है आपका तीन बेर खाती, हाँ देखो यहाँ पर वो ऊपर मिला था, क्वेश्चन गलत था, यहाँ पर देखो तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खा खाती थी है, ठीक है, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती, तो तीन बेर तीन बेर दो बार यहाँ पर आ रहा है, तो कहीं ना कहीं यमक अलंकार ये हो जाएगा, काम खत्म, ठीक। अगला अगला है आपका अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार में, ठीक है, इसमें कौन सा अलंकार होगा, तो इसमें जो होता है आपका अन्योक्ति होता है, ठीक है। ऑप्शन से भी आप कर सकते हैं इसको, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे उपमा तुलना तो की नहीं जा रही, उत्प्रेक्षा मनो मानो मन जानो तो है नहीं, बढ़ा चढ़ाकर बात कर नहीं रहे तो अन्योक्ति हो जाएगा, ठीक है। और अन्योक्ति, हाँ अन्योक्ति के बारे में मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, मैंने ऑलरेडी आपसे कहा ही है। आ जाइए नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट है आपका, पढ़िए ध्यान से, तो कह रहा अति मलिन वृषभ ना कुमारी अधोमुख रहित उरद नहीं चितवत ज्यों गत हरि थकित जुआरी छूटे छिहुन कुमिलानो ज्यों नलिनी हिमकर की मारी, उसमें कौन सा अलंकार है ये पूछ रहा है, ठीक है। तो अनुप्रास तो होगा नहीं क्योंकि ऐसा कोई वर्ण की आवृत्ति यहाँ पर हुई नहीं है, ठीक है, जस्ट मिनट, हम्म अनुप्रास अलंकार तो है नहीं। उत्प्रेक्षा मनो मानो मन जानो तो दिख नहीं रहा है, रूपक कहीं योजक चिन्ह भी ऐसा कुछ है नहीं, तो ये भी नहीं रहा, तो कौन सा चले जाएंगे हम, उपमा की तरफ चले जाएंगे, और यही जहां तक करेक्ट होगा। जी हाँ, डी आप देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, अगला क्वेश्चन है आपका, ध्यान से अगर पढ़िए तो नहीं पराग नहीं मधुर मधुर नहीं नहीं विकास ही काल अली कली ही से बध्यो आगे कौन हवाल, ठीक है। इसमें कौन सा अलंकार है, तो देखिए रूपक हो नहीं सकता, क्यों, क्योंकि ना कोई योजक चिन्ह ना ऐसे कोई मतलब दोनों के बीच बहुत घनिष्ठता दिखाई जा रही है, विशेष कोई बात बताई नहीं जा रही है, बढ़ा चढ़ाकर कोई बात बताई नहीं जा रही है, तो सिंपल कौन सा बता, अन्योक्ति बचा, ठीक है। ऑप्शन डिडक्शन तो करोगे बड़े आसानी से होगा। अगला अगला क्वेश्चन पढ़िए तो क्या है, ये देखो यहाँ पर कबीरा सोई पीर है और यहाँ भी पर पीर, तो पीर पीर दो बार दिख गया, अच्छा यहाँ भी पीर दिख गया, तो मैं पक्का किसकी तरफ जाऊंगा, यमक अलंकार की तरफ जाऊंगा, तो यमक अलंकार आपका ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक। शब्दों की आवृत्ति हुई है। अगले क्वेश्चन की बात ध्यान से देखिए तो इसमें लिखा है संदेशन मधुबन कूप भरे, इसमें कौन सा अलंकार है, तो इसमें जो आपका हो जाएगा वो अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। रूपक हो नहीं सकता, अन्योक्ति भी नहीं होगा और वक्रोक्ति भी नहीं होगा, कि वक्रोक्ति वगैरह मैंने आपको बताया है, बात कुछ और कही जाए और समझा कुछ और जाए वहाँ पर होता है। रूपक तो मैं समझा चुका, खाली इस पर मत जाइएगा, ऐसा नहीं है कि अभेद नहीं किया जा सकता है, मतलब बहुत अधिक समानता ऐसा तो कुछ दिख नहीं। अन्योक्ति यहाँ पर है नहीं, मैंने बताया ही आपको, तो कौन सा अतिशयोक्ति यहाँ पर बढ़ा चढ़ाकर बात की जा रही है, ठीक। थर्टी टू हो गया। नेक्स्ट है आपका थर्टी थ्री। थर्टी थ्री की अगर बात करें तो थर्टी थ्री आप ध्यान से देखो तो ये है आपका पट पीत मानो मानो मनो मानो जनो जानो जानो, ये इसमें क्या हो जाता है तो सिंपल आपका उपमा अलंकार हो जाता है, आगे जाने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक। थर्टी थ्री थर्टी फोर की बात करते हैं। थर्टी फोर में कौन सा अलंकार है, ऐसा ही आपसे फिर अगेन क्वेश्चन पूछा गया, तो इसमें है रहीमन जो गत दीप की।
कुल कपूत गति शोय बारे उजियारे लगे बढ़े अंधियारा होए, ठीक है। तो इसमें अगर जो ध्यान से देखा जाए तो दीप जो है इसके बारे में तीन चार बातें बताई गई हैं, ठीक है। एक तो ये कप-, कुल कपूत बोला गया है, उजियारा बोला गया, अंधेरा बोला गया, तो दीप से ही रिलेटेड बातें हो रही हैं। उपमा हो नहीं सकता क्योंकि तुलना तो कुछ कराई नहीं जा रही है, रूपक भी नहीं हो रहा है और यमक तो हो ही नहीं सकता क्योंकि वर्ण की आवृत्ति, वो शब्द की आवृत्ति नहीं हो। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं दीप की दो तीन बातें बताई गई हैं, तो आपका श्लेष अलंकार हो जाएगा, ठीक। थर्टी फाइव, थर्टी फाइव को अगर ध्यान से देखो तो थर्टी फाइव में आपका ये आपका है, मतलब ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, पर देखना चाहो तो देख सकते हो। ध्वनिमयी करके गिरिंद गिर करंदा, क्योंकि अनुप्रास अलंकार भी त-, कई तरीके का होता है, वो छेका, लाटा, वृत्तानुप्रास, अनुप्रास, तो वो अनुप्रास अलंकार के ये सब टाइप है, ठीक है। उसमें आपका वृत्तानुप्रास अलंकार होता है, वैसे रीड कर लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं है, ठीक है, क्योंकि कभी रेयर में एक आध बार पूछ लिया गया है। अगला आपका है थर्टी सिक्स, कुंद इंदु सम देह, इसमें कौन सा देह उमा रमन करुणा अयन, ठीक है, इसमें कौन सा अलंकार है ये आपसे पूछा गया है। तो कुंद द द द कहीं ना कहीं वर्ण की आवृत्ति हो रही है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार हो जाएगा, ठीक है। ये सब तो हो नहीं सकता, आपको अच्छे से पता चल गया होगा क्योंकि अगला क्वेश्चन है, क-, कई रीज़न मैंने बता दिया। जहाँ बिना कारण किसी कार्य के होने का पा-, होना पाया जाए वहाँ पर क्या होता है, विभावना होता है। क्या होता है, विभावना, बिना कारण किसी कार्य का होना पाया जाए वहाँ पर क्या होता है, विभावना। मैंने आपको ऑलरेडी डेफिनेशन में जब बता रहा था कॉन्सेप्ट वहाँ पर क्लियर कर दिया था, ठीक है। अगला, अगला है आपका पूत कपूत तो, तो क्यों धन संचय, पूत सपूत तो क्यों धन संचय, ठीक है। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, है तो ये अनुप्रास अलंकार का टाइप ही लाटा अनुप्रास, ठीक है, बट ये पूछा जाता है, ठीक है, तो इसको आप डायरेक्ट दिमाग में बैठा लीजिए, ये पूत कपूत वाला जो होता है उसमें लाटा अनुप्रास होता है, ठीक। और अगर लाटा अनुप्रास नहीं, खाली अलंकार में अगर अनुप्रास दिया हो तो भी अनुप्रास में भी ये सही माना जाता है, ठीक है। तो ज़्यादातर केस में तो लाटा अनुप्रास करके ही ये पूछा गया है, ठीक। अड़तीस उनतालीस में आ जाइए। देखिए मैंने आपसे पहले बताया उपमेय में उपमान की संभावना अगर आ जाएगी तो संभावना जैसे ही होगी वहां पर क्या हो जाएगा, उपमेय में उपमान की संभावना तो उपमा अलंकार हो जाएगा, ठीक है, उपमा अलंकार, ठीक है। अगला उपमेय में उपमान का आपसे कहा गया है कि अभेद, अभेद मतलब बहुत नज़दीकियां होती हैं, अभेद तो ऑलरेडी बता चुका हूँ, रूपक अलंकार होगा। अगला फोर्टी हो गया, अब चलिए फोर्टी वन पे आ जाइए, जस्ट अ मिनट, ये रहे हम लोग फोर्टी वन पे। अगला क्या है, उपमेय उपमान का निषेध करके उपमान का आरोप किया जाता है, ठीक है। तो इसमें कौन सा, वही, आ, आ, इसमें भी क्या हो जाएगा, आ, आपका निषेध मतलब अलग नहीं किया जा सकता है, उप-, इसी से रिलेटेड है, तो ये रूपक अलंकार ही है, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन है, अगला है आपका निम्न से कौन सा सादृश्य मूलक अलंकार नहीं है, तो इसमें विशेषोक्ति जो होता है ये सा-, मूलक अलंकार नहीं होता है, बाकी सब आपके क्या होते हैं, मूलक अलंकार होते हैं, ठीक है। तो ये विशेषोक्ति वाला क्या हो जाएगा ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। ये सब ऐसे ही डायरेक्ट आप दिमाग में भी रख सकते हैं। अगला है आपका, अब ये देखो अब उन्नति मैंने ऑलरेडी बताया है कि मैं आगे बताऊंगा, बहरहाल इसका डी वाला ऑप्शन सही हो गया, यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हैं, ये सब इंपॉर्टेंट उतना है नहीं। अगला है आपका इसमें रावण सिर सरोज बनवारी चल रघुवीर सिली मुखधारी, सिली मुखधारी में कौन सा अलंकार है, ठीक है, ऐसा आपसे कुछ पूछ रहा है। तो लाटा अनुप्रास तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं वर्ण की या किसी की आवृत्ति हो नहीं रही है। उपमा भी नहीं क्योंकि कुछ ऐसा वो तुलना तो किया नहीं जा रहा, उपमा भी नहीं होगा। वृत्तानुप्रास अनुप्रास का यही टाइप है तो ये भी नहीं होगा क्योंकि वर्ण की, तो इसमें कहीं ना कहीं श्लेष हो सकता है, तो श्लेष ही ऑप्शन के साथ मैं जाऊँगा, ठीक। अगला, अगला है आपका, ध्यान से देखिए, ऊषा सुनहले तीन बरसती जय लक्ष्मी सी उदती हुई, ठीक है। अब इसमें आपको ध्यान से देखिए तो इसमें आपको समझ में आएगा कि कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो देखिए ऊषा सुनहले तीस तीस सॉरी ऊषा सुनहले तीन बरसती जय लक्ष्मी सी उदती, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आप देखो तो निर्जीव को सजीव की तरह ट्रीट किया जा रहा है, ठीक है। और निर्जीव को सजीव की तरह अगर बताया जाता है तो वहाँ पर कौन सा होता है, मानवीकरण होता है, ठीक है। आप देखो तो ऊषा सुनहले तीन बरसती और उसकी तुलना किससे की जा रही है, मतलब जयलक्ष्मी सी उदित हुई, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसमें निर्जीव को सजीव की तरह दिखाया जाता है तो मानवीकरण हो जाएगा, क्लियर। चलो नेक्स्ट, ये देखिए आ गया यहाँ भी, बिनु पद चले सुने बिनु काना कर बिनु कर्म करे विधनाना, बहुत इंपॉर्टेंट है, विभावना यहाँ पर होता है, ठीक है, भूलिएगा नहीं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बिना किसी कारण के किसी काम का होना पाया जाता है, ठीक है, वही होता है। अगला, अगला क्या कह रहा है, फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन अगर ध्यान से देखियो तो कुन, कुल कानन कुंडल मोर मोर पखा उर पे बन माल बिरजती हैं, तो कु का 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 तीन चार बार दिख गया तो मैं अनुप्रास के साथ यहाँ पर चला जाऊंगा, ठीक है। वर्ण के शब्द की आवृत्ति हुई नहीं है, एक शब्द दिख नहीं रहा है तो ये सब हो नहीं सकते, ठीक। चलिए अगला है आपका क्या है, पूत सपूत को दे, ये देखो दो तीन बार रिपीटेड है, क्या हो जाएगा, यमक अलंकार, क्योंकि पूत शब्द की सॉरी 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 ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, पूत सपूत वाला को धन संचय, ये मैं पिछली बार बताया था, अभी ध्यान नहीं दिया। लाटा, देखिए जल्दी मत करिएगा मेरी तरह, नहीं तो दुर्घटना हो जाएगी। कि पूत सपूत वाला दिमाग में बैठा रहो, हमेशा पूछा जाता है, ये आपका लाटा अनुप्रास होगा, ठीक। चलिए ये 48 हो गया, अब चलिए आ जाइए 49 पे। लगातार क्वेश्चन की वजह से थोड़ी सी आवाज़ गड़बड़ हो लग सकती है आपको। अगला, काली घटा का घमंड घटा, तो ये घटा एक बादल से, घटा का मतलब एक कम होने से है, तो घटा का ही दो अर्थ है यहाँ पर, तो कौन सा हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा, ठीक है, कनक कनकती वाले से कंपेयर कर सकते हो। अगला आपका जो रहीम, देखो रहीम गति दीप वाला अभी मैं बताया, कुल कपीत कुल कपूत गति शोय, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं दो इसकी क्या कही जा रही है, दो तीन दीप से रिलेटेड बातें की जा रही है, इसको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ ऊपर श्लेष अलंकार, यहाँ ऊपर ज़्यादा दिया था, यहाँ पर कम दिया हुआ है। बहरहाल ये जो रहीम गति दीप वाले में क्या होता है आपका श्लेष अलंकार। फिफ्टी वन, फिफ्टी वन को अगर ध्यान से देखिए तो 51 में वक्रोक्ति, वो क्या कहते हैं, वक्रोक्ति होगा। कैसे होगा मैं आपको बता रहा हूँ। तो वक्रोक्ति पहले समझ लो क्या होता है, बात कही कुछ और समझा कुछ और जाता है, ठीक है। तो ध्यान से देखो क्या है, को तुम घनश्याम हम तो बरसों कित जाए, नहीं मनमोहन है प्रिय फिर क्यों पकड़ पकड़त पाए, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं अगर आप ध्यान से इसको पढ़ो तो इसमें एक बात कुछ और कही जा रही है और समझी कुछ और जा रही है। को तुम, तुम कौन, घनश्याम हम, तो उसमें क्या हो रहा है, तो बरसों कित जाए, तो तुम बरसों तक कहाँ चले गए थे, नहीं नहीं मनमोहन है प्रिय। अब यहाँ पर देखो घनश्याम को फिर कहा गया है इनको कुछ घनश्याम से, और फिर मनमोहन, उसको मना कर रहा है कि नहीं मनमोहन है, तो फिर उसको क्यों पकड़ लिए, ठीक है। तो वही चीज़ है कि यहाँ पर कहा कुछ और जा रहा है, समझा कुछ और जा रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, वक्रोक्ति होगा, ठीक। अगले पे आ जाइए।
अगला क्या है, बालों को खोल कर मत चला करो, दिन में रास्ता भूल जाएगा सूरज। अब यहाँ पर देखो ये तो फर्जी ही बात बोल दी गई ना कि बालों को खोलने से कैसे सूरज रास्ता भूल जाएगा, तो कहीं ना कहीं बहुत बढ़ा चढ़ाकर बात की जा रही है, तो क्या होगा, अतिशयोक्ति हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, पीपर पास सरस मंडोला, पीपर के पत्ते के डोलने की तुलना मन से की गई है, तो upma alankar ऑलरेडी बता चुका हूँ। देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है ये सब। अगला है आपका क्या, अ, मुख बाल रवि सम, ये भी रिपीटेड है, ऑलरेडी बता चुका हूँ। सास से देखिए क्या हो जाएगा, upma alankar हो जाएगा। फिफ्टी फोर, फिफ्टी फाइव पे आ जाइए। फिफ्टी फाइव क्या कह रहा है, सिर झुका तूने नियति की मान ली यह बात, स्वयं ही मुरझा गया तेरा हृदय, तेरा हृदय जलजात, प्रस्तुत में कौन सी, कौन सा आपका हो सकता है, ठीक है। तो लाटानुप्रास तो होने से नहीं रहा, और योजक चिन्ह दिख रहा है तो मैं रूपक की तरफ जा सकता हूँ, वक्रोक्ति तो होगा भी नहीं और श्लेष भी नहीं होगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, रूपक हो जाएगा। क्यों रीजन, क्योंकि यहाँ पर देखो योजक चिन्ह दिख रहा है और अलग अलग इनको किया नहीं जा सकता, बहुत अधिक समानता है इनके बीच, ठीक। फिफ्टी फाइव, देन फिफ्टी सिक्स पे आ जाते हैं हम लोग, लगभग फिफ्टी परसेंट के अप्रॉक्स हम लोग पहुंच चुके हैं, ऐसी बात नहीं है। फिफ्टी सिक्स देखते हैं क्या है। फिफ्टी सिक्स, ससमुख पर घूंघट डाले अंचल पे दीप छिपाए, तो यहाँ पर ये दिखा ना, तो मैं कहीं ना कहीं रूपक की तरफ जाने वाला हूँ, ठीक है। बहरहाल और पढ़ लेता हूँ। लाटानुप्रास ऐसा कुछ है नहीं कि आवृत्ति तो दिख नहीं रही, श्लेष ऐसा भी नहीं है, वक्रोक्ति भी नहीं है, तो रूपक की तरफ मैं चला जाऊँगा, ये आपका करेक्ट होगा, बी वाला देख लीजिए। अगला क्या कह रहा है, अगला है आपका पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है। तो इसमें आपका क्या होगा, रूपक अलंकार हो जाएगा। कौन सा अलंकार, रूपक अलंकार हो जाएगा, क्योंकि वही मैं फिर कहूँगा ऑप्शन डायरेक्शन से चले जाइए, आपको तुरंत जवाब मिल जाएगा, ठीक। अगला, अगला है आपका सोहत ओढ़े, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मन मानो मनो जानो क्या उत्प्रेक्षा, आगे जाने की जरूरत ही नहीं, चलो आगे बढ़ जाओ। आगे क्या कह रहा है आपसे, अगर आप आगे देखो, अनुमान की पूंछ में लगन, लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई गए निशाचर भाग। तो जब आग ही नहीं लगी तो कैसे मतलब सब लोग जल गए, और ये सब चीज़ें कैसे बढ़ा चढ़ाकर बात की जा रही है ना कि पूंछ में लगन न पाई आग, आग लगे बिना ही सारी चीज़ें जलकर खत्म हो गई, ये कैसे होता था, अतिशयोक्ति हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट की बात करता हूँ। नेक्स्ट है आपका ऑप्शन, हाँ, नाक का मोती अधर की क्रांति से बीज दाड़िम कर समझ कर भ्रांति से देख कर सहसा हुआ सुख मौन है सोचता है अन्य सुख यह कौन है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो भ्रांति, भ्रांति से रिलेटेड है ना, कहीं पर भ्रम की स्थिति पड़ रही, पड़ रही है इसमें। अगर ध्यान से पढ़ो तो इसमें कहीं ना कहीं नाक का मोती अधर की क्रांति से बीज दाड़िम का समझ कर भ्रांति से देख कर सहसा हुआ सुख मौन, मतलब कहीं ना कहीं भ्रम की स्थिति से रिलेटेड बात हो रही है। तो ये इसमें कौन सा हो जाएगा, भ्रांतिमान हो जाएगा, रूपक ये सब हो नहीं सकता। क्लियर है। चलिए अगला, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अच्छा ये आपके में है नहीं, ये बहुत सारे अलंकार होते हैं, इसमें दीपक होता है, बट ये मान के चलिए इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, इस पर ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं, छोड़ सकते हैं आप। अगला है आपका, या अनुराग चित्त की गति समझे नहीं कोई, ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल हुए। ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, तब एक ही दो लाइन थी, अब कई सारी लाइन दे दिया है। तो इसमें क्या हुआ, बूढ़े श्याम रंग और यहाँ पर उज्जवल हुए, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मतलब कहीं काला और फिर यहाँ पर क्या हो रहा है, उजाला, तो दोनों एक दूसरे के क्या कर रहे हैं, अपोजिट है, तो क्या हो जाएगा, विरोधाभास। ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। सिक्सटी टू, चलिए नेक्स्ट आ जाइए सिक्सटी थ्री पे। सिक्सटी थ्री क्या कह रहा है, सिक्सटी थ्री पे ध्यान दीजिए। चंदन विष व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देख लीजिए।
हाँ लगातार बोलने से प्यास बहुत लगता है। चंदन विष व्यापत नहीं लपटे राहत भुजंग, तो इसमें अद, इसको ऐसे दिमाग में डायरेक्ट बैठा लो भाई, दो तीन चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, डायरेक्ट ही रखना पड़ेगा। तो ये अदद गुण आपका क्या हो जाएगा इसमें, आपका अलंकार हो जाएगा, ठीक है। और हाँ ये इसको डायरेक्ट ही आप दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि अलंकार बहुत सारे शब्दा में तो तीन ही चार होते हैं जो मैंने आपको बताया, लेकिन अर्था में बहुत सारे टाइप होते हैं, दीपक हो गया। अब इन सबको जानने से बेटर है कि आप इनके एग्जाम्पल जो एग्जाम में पूछे जाते हैं आप उनको जान लीजिए, ठीक है। तो चलिए ये तो समझ गए, ये भुजंग वाला आपका अदद गुण हो जाएगा। अगला क्या है, अगला हाँ चलिए नेक्स्ट है आपका ये, अब ये देखिए, ये भी आप चाहें तो इसको ये छोड़ ही सकते हैं, इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, ठीक है। पाप प्रहार प्रगट कई सोई, ये भी आपका श्रुत्यानुप्रास होता है, ठीक है, ये भी अनुप्रास का प्रकार है, तो ये भी आप छोड़ सकते हैं, कोई इतना वो नहीं है। अगला तीन बेर, ये तीन बेर वाला आप समझ गए, तीन बेर खाती थी तीन बेर सोती थी, तो ये आपका कहीं ना कहीं तीन बेर से रिलेटेड है, तो यमक अलंकार हो जाएगा, क्लियर। चलिए नेक्स्ट, विमाता बन गई आधी भयावह हुआ चंचल ना फिर श्याम श्याम घन वहाँ, ठीक है। तो इसमें कौन सा अलंकार है इससे पूछा जा रहा है, तो रूपक तो होगा नहीं, और वक्रोक्ति भी नहीं होगा, वक्रोक्ति की पहचान मैं आपको बता ही चुका हूँ, अदद गुण भी नहीं होगा, भुजंग वाले में अदद गुण होता है, तो कौन सा हो जाएगा, श्लेष की तरफ हम लोग चले जाएंगे इसमें, ठीक है। इसमें एक वर्ड है उसके कई सारे मतलब है। अगला, अगला है आपका मन सागर मनसा लहरी, इसमें क्या हो रहा है, इसमें आप ध्यान से देखो तो एक तो योजक चिन्ह मिल गया और बूढ़े बहे अनेक, तो योजक चिन्ह से ही मैं इसको किसकी तरफ लगा दूंगा, अनुप्रास की तरफ लगा दूंगा, ये सब हो नहीं सकता, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका क्या, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ, ठीक है, इसमें ये भी योजक चिन्ह दिखा, किसमें, रूपक की तरफ चला जाऊंगा, ठीक है, ओके। चलिए अगला, अगला है आपका उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा मानो, मानो मानो मनो जानो, किधर चले जाएंगे, उत्प्रेक्षा की तरफ चले जाएंगे, सेवेंटी। चलो ऑप्शन की तरफ हम चलते हैं, तो सेवेंटी ये रहा आपका उत्प्रेक्षा, ये देखिए सेवेंटी का कौन सा हो जाएगा, उत्प्रेक्षा हो जाएगा, ठीक। अगला, अगला आपका है क्या हो जाएगा, इसको भी अभी अभी स्किप कर दीजिए, कोई इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। एक मैं आपको और जब आप लोग की डिमांड होगी तो जो बचे हुए अलंकार हैं, जैसे दीपक हो गया और वक्रोक्ति के बारे में बहुत मैं नहीं बता पाया हूँ, अदद गुण हो गया, तो इन सब के बारे में अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो बस उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा, कमेंट करेंगे तो आपको मिल जाएगा, बाकी इंपॉर्टेंट मैं यहाँ बता रहा हूँ। वह मनुष्य की, वह वही मनुष्य है जो कि मनुष्य के लिए मरे, ठीक है। तो इसमें कौन सा अलंकार है, तो यहाँ पर देखो मनुष्य मनुष्य हो तो यहाँ शब्द की आवृत्ति हो रही है, लेकिन मनुष्य मनुष्य ही है और यहाँ पर मनुष्य का अलग अलग नहीं कोई मतलब है, ठीक है, सेम ही मतलब है, तो ये क्या हो जाएगा, अनुप्रास, यमक नहीं होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर मनुष्य का केवल मनुष्य से ही मतलब है और कोई मतलब नहीं। जैसे कनक कनक थे तो कनक का सोने का एक अलग मतलब निकलता था और दूसरे अलग मतलब निकलता था, लेकिन यहाँ पर कोई मतलब नहीं, तो ये अनुप्रास की तरफ चला जाएगा, ठीक है। अगला, खिली हुई, ध्यान से देखिए, खिली, जस्ट मिनट, ये रहा, चलिए, खिली हुई हवा आई फिर की सी, सासी आ जाए क्या, उपमा, सोचना ही नहीं है। आगे, आगे आप ध्यान से देखो, पापी मनुज भी आज मुख से राम नाम निकालते, ठीक है, तो इसमें कौन सा हो जाएगा, तो ये भी देखो एक दृष्टांत होता है, तो दृष्टांत भी मैं अभी आपको बताया नहीं हूँ, तो इसमें दृष्टांत होगा, ठीक है, बस ऐसे जान लीजिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। चरण कमल बंदो हरिराई ऑलरेडी मैं बता दिया हूँ, रूपक अलंकार होगा इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगला, अगला है आपका चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, तो चार चंद्र चा चा आ रहा है ना, चा चा चा, तो इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा, तो अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है आपका दिववासान का समय मेघ मेघमय आसमान से उतर रही है वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे। तो यहाँ पर ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, बहरहाल ऑप्शन से मैं और क्लियर कर दूंगा। तो सेवेंटी सेवन, तो इसमें उसके मानवीकरण मतलब उससे कंपेयर किया जा रहा है, तो कौन सा हो जाएगा, निर्जीव को सजीव से तुलना किया जा रहा है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी सेवन ही था ना, जस्ट मिनट, हाँ, तो इसकी तुलना इससे की जा रही है निर्जीव की सजीव से, तो मानवीकरण हो जाएगा सेवेंटी सेवन में। क्लियर। चलिए आई थिंक क्वेश्चन रिवीजन भी आपके हो रहे होंगे साथ साथ, ये आपका अभी है नहीं, मैंने बताया नहीं। अगला आ जाइए, ये सेवेंटी नाइन की बात करता हूँ। जेते तुम ताते, जेते तुम तारे तेते नभ के तारे, तारे तारे, अलग अलग मतलब है दोनों का, ठीक है, तो कौन सा हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा। अगला, अगला है आपका अंबर पनघट, योजक चिन्ह उसी की तरफ इशारा कर रहा, तार, हाँ वजक चिन्ह यही हो जाएगा। उपमा तो होगा नहीं क्योंकि सारे बारे में हम लोग जानते हैं अच्छे से, और वही हो नहीं सकता। तीन बेर वाला तो आपको परेशान कर चुका होगा, यमक अलंकार हो जाएगा, ठीक है, सोच लो कितना ही है। दीप सा सा सी दिख गया ना, तो इसमें क्या सब पूछा है, वाचक। वाचक के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ जब एग्जाम्पल लिखा था वहाँ पर कॉन्सेप्ट वाले में, जहाँ पर प्रात नभ था बहुत नीला शंख जैसे, तो वहाँ पर जो जैसे था वो आपका वाचक था, जिससे तुलना की जाती है वही क्या होता है, वाचक होता है। तो यहाँ पर तुलना किससे की जा रही है, तो तुलना आपके की जा रही है सा से, ठीक है, तो यहाँ पर सा क्या हो जाएगा, वाचक हो जाएगा, ठीक है। वो एग्जाम्पल ध्यान से देखिएगा, वहाँ पर क्लियर हो जाएगा। अगला आ जाइए, सो इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, चलिए, सो सुख सुजस सुलभ मोहिशामी, ठीक है, तो इसमें कौन सा, तो सा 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 कई बार आ रहा है, तो अनुप्रास की तरफ चले जाओ, काम खत्म, ठीक। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है आपका जहां वर्णों की, मैं बता चुका हूं आवृत्ति बार बार होती है, वहां पर क्या होता है, वर्णों की आवृत्ति वहां पर अनुप्रास होता है, शब्दों की होती है यमक होता है। अगला, अगला क्या है आपका, पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरक तू ता हेतु पराधीन, पराधीन पराधीन आ रहा है जो जन नहीं, और यमक की तरफ भी हम जा सकते हैं, बहरहाल थोड़ा सा इसमें ध्यान से पढ़ना पड़ेगा क्या है। पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरक ना हेतु, पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरक ता हेतु। अच्छा अच्छा, इसमें यही दो वाली दिया है, तो इसमें तो ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। हम्म, पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरक, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है। चलिए एट्टी फाइव, इसको आप कमेंट करके बताइएगा, मैं भी थोड़ा सा इस पर सर्च आउट करके फिर इसका आंसर दूंगा एट्टी फाइव का, ठीक है, क्योंकि अभी अभी नहीं समझ में आ रहा है, कुछ हो सकता है कुछ गड़बड़ी भी हो। एट्टी फाइव, चलिए एट्टी सिक्स पे आ जाते हैं, देखते हैं एट्टी सिक्स क्या कह रहा है। ओके, एट्टी सिक्स ये रहा आपका है। तो इसमें क्या रहा, राम हृदय जाके नहीं विपति सुमंगल ताही, राम हृदय जाके। अब देखो राम हृदय राम हृदय आ रहा है ना, तो कहीं ना कहीं किसकी तरफ, लाटा अनुप्रास। एक और मैंने आपको एग्जांपल बताया लाटा, आपका बस यही काम है लाटा अनुप्रास का। इसके अलावा मैं कौन सा एग्जाम्पल बताया हूँ उसको आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, देखते हैं किसको पता है। अब देखो यहाँ पर भी आपका आ गया जननी तू जननी भाई, देखो जननी जननी आ रहा है ना, किसकी तरफ, लाटा अनुप्रास की तरफ चला जाएगा। तो थोड़ा बहुत आप इस चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। तरुण तंजर तमाल तरुवर बोछाए, तो ये क्या है, अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास किसकी तरफ आता है, शब्द अलंकार, ठीक है, तो शब्द अलंकार ये मेरे हिसाब से तो हो जाना चाहिए, ठीक है।
नहीं नहीं नहीं, ये वृत्तानुप्रास है, इसका मतलब ये अनु, जो अनुप्रास अलंकार है उसके टाइप में आता है, ठीक है। तो बहरहाल अभी आपको इसको यही मान के चलना है कि अनुप्रास अलंकार है, उसके अंदर का जब मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में तो उसमें क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चलिए अगला क्या है, सूर सूर तुलसी शशि उड़गन केशव दास, अब के कवि खद्योत सम जहां तहां करत प्रकाश। तो सूर सूर यही है, मतलब कहीं ना कहीं शब्द की आवृत्ति दिख रही है, वर्ण की तो ऐसे कुछ है नहीं, तो यमक की तरफ हम लोग चले जाएंगे, ठीक। चलिए कनक कनकती मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, कनक कनकती ना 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 यमक हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं, नाइन्टी के बाद नाइन्टी वन ये भी वही है, चलो भाई तो, तो ये तो बोनस में मिल गया। कनक कनकती वाला क्या हो जाएगा, यम। आई थिंक अब आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे चीज़ों को कि चीज़ें कितनी रिपीट होती हैं। अगला देखो डेफिनेशन ही पूछ लिया, जस्ट अ मिनट, हाँ डेफिनेशन क्या पूछ लिया, जहाँ शब्दों जहाँ शब्दों शब्दांशों वाक्यांशों की आवृत्ति हो, मतलब जहाँ शब्द की आवृत्ति हो या वाक्य की आवृत्ति हो और अर्थ भिन्न भिन्न हो, कनक कनकती सौगनी कौन सा, यमक अलंकार, ठीक है। अगला कह रहा है तरण के तरण के ही संग तरंग में तरण डूबी थी हमारी लाल में, ठीक, सॉरी हमारी ताल में, माफ़ करिए ये थोड़ा सा क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो इसमें अगर देखो तो तरण तरण क्या आ रहा है ना, तरण यहाँ भी आ रहा है, तरण यहाँ भी आ रहा है, तो क्या हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा, काम खत्म। थोड़ा पानी पी लो, तो ये यमक अलंकार हो गया, ठीक। 93 तक हम लोग पहुंच चुके हैं। 94 ये रहा आपके सामने। खग कुल कुल कुल, ओहो तीन तीन चार बार आ रहा है, ठीक है, सब बोल रहा, तो कहीं ना कहीं शब्द की आवृत्ति हो रही, यमक अलंकार, क्लियर। चलो 95, 95 अगर ध्यान से देखो तो क्या कर रहा है, तो परवारों उर्वशी, सुनो ये उर्वशी वाला ऊपर ही था, सबसे पहले याद करो, सबसे पहले ये देखो उर्वशी, उर्वशी कौन सा यमक अलंकार। आपकी किस्मत अच्छी रही तो आप एग्जाम देने जा रहे हो, देख लीजिएगा इसी में से मिल जाएगा, आप खुद समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट बार बार आ रहा है सब। रनति भृंग घंटावती झजत झरति दान मनुनीर मंद मंद आवत चलो कुरंज कुंज समीर। इसमें कौन सा अलंकार है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसमें क्या कोई रिपीट तो ऐसा कुछ मंद मंद खाली रिपीट हुआ है, उत्प्रेक्षा मानो मानो दिख नहीं रहा है, मंद मंद सेम वर्ड के बीच लगा योजक चिन्ह ये भी नहीं होगा, श्लेष तो होगा नहीं क्योंकि ऐसा नहीं दिख रहा है एक वर्ड के बहुत सारे, तो यमक की तरफ ही हम लोग चले जाएंगे, यही जहाँ तक सही होगा। जी हाँ बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आगे क्या है, चिरजीवों चिरजीवों जोरी जुरे क्यों ना स्नेह गंभीर और को घटित ये वृषभानुज वे हलधर के वीर। इसमें कौन सा अलंकार है? तो यार वक्रोक्ति तो है नहीं, वक्रोक्ति मैं बताया हूँ नहीं हो सकता, यमक भी नहीं है, आवृत्ति दिख नहीं रही, श्लेष हो जाएगा ये, ठीक है। चिरजीवों जोरी जुरे क्यों ना सपने, एक मिनट में चश्मा थोड़ा सा उतार दूँ, देखने में भी दिक्कत हो रहा है। हाँ तो ये आपका हो जाएगा कौन सा, हम्म, क्यों ना स्नेह गंभीर और को घटी, हाँ वृषभानुज, हाँ ठीक है, ये श्लेष अलंकार हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूँ। नेक्स्ट अलंकार क्या है आपका, जिस काव्य पंक्ति में, ध्यान से देखिए डेफिनेशन से रिलेटेड है आपका, जिस काव्य पंक्ति में प्रयुक्त एक ही शब्द एक ही से अधिक बार आते हैं उस पंक्ति में कौन सा अलंकार होता है। अच्छा, जिस पंक्ति में प्रयुक्त किसी एक ही शब्द के एक से अधिक अर्थ हो, एक ही आएगा लेकिन अर्थ अलग बहुत सारे होंगे, वही हो जाएगा सुबरन वाला खोजत फिरे कवि व्यभिचारी चोर, श्लेष हो जाएगा, ठीक। श्लेष अलंकार होता है तो मैंने आपको बताया श्लेष अलंकार शब्द अलंकार का भेद होता है, शब्दा के तीन होते हैं, कौन सा, अनुप्रास, यमक और श्लेष, ठीक। तो ये भी आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। अर्थालंकार का बहुत सारे भेद हो जाते हैं, तो ये आप समझ लो कि अनुप्रास, यमक और श्लेष को छोड़कर जो बनते हैं वो सब अर्थालंकार में चले जाए। तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि ये सब किसके हैं, शब्दालंकार के हैं। बचा क्या आपका, बचा आपका, अच्छा वक्रोक्ति भी मैं आपको बता चुका हूँ, अच्छे से याद होगा। तो बचा क्या, रूपक, रूपक, उत्प्रेक्षा, ये सब किसमें चले जाते हैं, अर्थालंकार में। एक सौ एक, एक सौ एक क्या कह रहा है, ध्यान से देखें, अजो तरियोनो, ठीक है, ही रहो श्रुति सेवत इक रंग, इसमें कौन सा है, तो श्लेष अलंकार है, एक ही शब्द के कई सारे मतलब यहाँ पर बताए जा रहे हैं। रूपक देखो ना समझ में आएगा तो चुपचाप ऑप्शन से चले जाओ। रूपक आपको दिख रहा है, योजक चिन्ह वगैरह है नहीं, मुन्ना मानो जन जानो दिख नहीं रहा, तुलना की नहीं जा रही, ऑब्वियस सी बात है श्लेष की बात होगी यहाँ पर, ठीक है। चलो अगला क्या है, योजक चिन्ह यहाँ पर दिख गया, हम ज़्यादा पढ़ेंगे भी नहीं, बाल पतंग विकसे संज ठीक है, यहाँ भी दिख गया, अलग सेम तो है नहीं, अलग ही अलग है, तो ये रूपक की तरफ ही चला जाएगा, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, तो एक सौ दो, चलिए एक सौ तीन पे देखते हैं हम लोग। हम्म, ये रहा एक सौ तीन। चरण कमल बंदो हरिराई, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कौन सा होगा, रूपक अलंकार होगा, ऑलरेडी मैं कई बार बता चुका। चरण ये देखो कितनी बार, चरण कमल बंदो हरिराई क्या होगा, रूपक अलंकार होगा, इतना रिपीट होता है सोच लो, अब तो याद हो गया होगा भाई आप लोग को। मुख रूपी चंद्र पर राहु भी धोखा खा गया, ठीक है, तो इसमें कौन सा अलंकार है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो किस प्रकार मुख रूपी चंद्र पर राहु भी धोखा खा गया, तो श्लेष तो लग नहीं रहा है, श्लेष ऐसा तो कुछ है नहीं कि मतलब एक ही शब्द है और उसके बहुत सारे मतलब तो बताया नहीं, जो उपमा भी नहीं होगा, सासी से कहीं दिख नहीं रहा है। अब या तो वक्रोक्ति या तो रूपक, तो वक्रोक्ति होगा नहीं, वक्रोक्ति मैंने एक दो एग्जाम्पल आपको बताए, उसी को आपको दिमाग में बैठा के चलना है। रूपक हो जाएगा, क्यों रूपक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत अधिक समानता बता गई है, मुख्य रूपी चंद्र पर राहु भी धोखा खा गया, मतलब बहुत अधिक समानता है, इस वजह से राहु धोखा खा गया, अलग अलग नहीं किया जा सकता, ठीक। चलिए अगला क्या है आपका, मुख कमल समीप सजे थे दो किसलय दल पुराइन के, इसमें कौन सा, तो योजक चिन्ह गया, तो अतिशयोक्ति बढ़ा चढ़ाकर बात की नहीं गई, सासी से नहीं दिखा, ये हो गया रूपक हो जाएगा सीधा सीधा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आपसे क्या कह रहा है, सख नील नभ स्पर से उतरा यह हंस हा, आहा तिर, तिरता तिरता, अब तारक ये मौक्तिक शेष नहीं निकला जिनको चरता चरता, इसमें कौन सा है ये भाई छोड़ दो इसको, कोई मतलब नहीं है क्वेश्चन को पढ़ने का, क्योंकि ये इतना ज़्यादा इसमें इस टाइप के आप एक भी पढ़े नहीं है टाइप में, तो इसको छोड़ ही दीजिए तो ही बेटर है। अगला आपसे क्या कर रहा है, अगला नील परिधान बीच खलु अंग ज्यों मेघ बनी गुलाबी रंग, ओके, इसमें पूछ रहा है कि कौन सा अलंकार होगा, तो नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधुरंग अंग खिला हो ज्यों ज्यों दिखा, तो ये किसकी तरफ, उत्प्रेक्षा की तरफ लेकर जाता है, ठीक है।
तो ये उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। संभावना प्रकट की जाती है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, संभावना अगर जो प्रकट की जाती है, बहरहाल इसमें संभावना अगर प्रकट की जाए, ये अभी के लिए छोड़ दीजिए, ये नहीं हो सकता अभी। और अगला क्या है आपका, पीपर पात सरस मंडोला, इसमें कौन सा, तो क्या पूछा है ऐसा, मन, मन कि अच्छा देखो उपमेय क्या होता है, जिसका वर्णन हो रहा है, तो उपमेय जिसका वर्णन हो रहा है वो उपमेय होता है। और उपमान क्या होता है, उपमान होता है जिससे तुलना की जाती हो, ठीक है। तो बहरहाल यहाँ पर मन, मन पूछा है क्या है, तो पीपर के पत्ते से तुलना की गई है, किसकी, मन की, तो कहीं ना कहीं ये है आपका उपमेय हो जाएगा, क्या यहाँ पर मन हो जाएगा, ठीक है। उपमेय क्या हो जाएगा, मन, क्योंकि मन के ही बारे में बात की जा रही है कि मन जो है वो पीपर के पत्ते से के समान हिल डुल रहा है, ठीक है, मतलब बदलता रहता है। 110। अब यहाँ पर थोड़ा सा नंबरिंग पर ध्यान मत दीजिएगा, नंबरिंग सही नहीं है। बूंद आघात सहे गिर कैसे, खल के बचन संत जित जैसे। अब ये भी आप अभी के लिए छोड़ ही दीजिए, क्योंकि उदाहरण ये भी फालतू ही क्वेश्चन में आ जाएगा। अच्छा यहाँ पर देखो, यहाँ पर योजक चिन्ह आ जाएगा, क्या हो जाएगा, रूपक अलंकार, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगला, अगला क्या है आपका, फूले का सकल महिझाई जनु, मनु मानो जन मानो उत्प्रेक्षा हो जाएगा, ये भी आपका इजी हो जाएगा। अगला, या मुरलीधर की अधरान धरी, अधरान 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 दो बार आ रहा, क्या हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा, ठीक है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। पराधीन जो जन नहीं, हाँ पराधीन जो जन नहीं, नहीं स्व, नहीं स्वर्ग नरक ता हेतु पराधीन। अभी पराधीन वाला मैं ऊपर बता चुका हूँ, तो ये क्या होगा, अनुप्रास अलंकार होगा, ठीक है, यमक नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जैसे पराधीन का क्या, जैसे कनक वाले में क्या रहता था, दो अर्थ है, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, तो वो अनुप्रास अलंकार हो जाएगा, एक ही अर्थ निकल रहा है। अगला, आवृत्ति हो किंतु अर्थ भिन्न हो, वही है आवृत्ति हो रही अर्थ भिन्न, यमक अलंकार, कनक कनकती, दो अर्थ, ठीक है। अगला क्या है आपका, मुख रूपी चंद्र राहु विदोखा कहा गया, रूपक अलंकार हो जाएगा, ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगला क्या है आपका, ये भी अभी के लिए छोड़ ही सकते हैं। जहां बिना कारण कार्य का होना पा-, पाया जाए वहां कौन सा, विभावना, बता चुका हूं ना। हाँ तो चलिए 135 इसका विभावना हो जाएगा। ऊपर देख लेते हैं ऑप्शन में क्या क्या है, 135, ये देखिए विभावना है कि नहीं, हाँ ठीक। तो ये डेफिनेशन से भी कुछ हद तक क्वेश्चन सॉल्व हो जाने हैं। और जहाँ शंका होती है वहाँ पर क्या होगा, उपमेय में उपमान की संख्या हो तो भ्रांतिमान हो जाएगा, ठीक है। अगला, भारत के सम भारत है, तो यहाँ पर कौन सा, ये भी आप अभी के लिए छोड़ ही दीजिए, कोई मतलब नहीं बनेगा। अच्छा पूत वाला मैं आपको बता चुका हूँ, पूत कपूत वाले को, इसी को मैं कह रहा था, देखते हैं कौन कमेंट में बचाएगा, कौन सा हो जाएगा, लाटा, देख लो कितनी बार रिपीट हुआ है। अगला, मैं बार बार ही क्वेश्चन जानबूझ के लिया हूँ ताकि आपके रिवीजन में भी ये क्वेश्चन आ जाए। अब आई थिंक आपको याद हो गए होंगे, कुछ ऐसे भी होंगे। उस तपस्वी, जैसे पूत कपूत वाला हो गया, उस तपस्वी से, ये भी अभी के लिए छोड़ ही दो, ठीक है। अच्छा अगला है आपका मनो मानो जन जानो, क्या हो जाएगा, मनो मानो उत्प्रेक्षा, ठीक है, ओके। अगला रहीमन पानी राखिए बिन पानी, हाँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, श्लेष अलंकार ऑलरेडी ऊपर बता चुका हूँ, ठीक है। पीपर पात सरस मंडोला, भाई अगले बता चुका हूँ, क्या होगा, उपमा अलंकार, मन के डोलने की तुलना पीपर के पत्ते से की गई है। अगला मनो मानो जन जानो दिख रहा है, जी हाँ, देखिए उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा मानो, ये तो क्या है ना, उत्प्रेक्षा हो जाएगा।
चलिए, तो ये देखिए भाई, मैं आपको क्लियर बता दूं, ये मैं नहीं कह रहा हूं कि मैं आपको मास्टर एकदम बना दिया अलंकार में, अब आप चाहे जो अलंकार का क्वेश्चन करो, ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि बहुत सारे टाइप होते हैं। लेकिन आप, आप जहां तक अभी तक अगर आपको अलंकार के बारे में अगर सेवेंटी परसेंट इन्फॉर्मेशन रही होगी तो वो हंड्रेड परसेंट आपका अस्सी परसेंट में कन्वर्ट, दस परसेंट तो, और जिसका जीरो परसेंट रहा होगा वो सेवेंटी परसेंट तक पहुंच गए होंगे। और ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जितना मैंने बताया इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो अलंकार बहुत अपने आप में बड़ा है, कुछ ऐसे भी अलंकार हैं जो मुझे देखिए अभी को मुझे भी लगा कि हाँ नहीं ये सब तो नए अलंकार हैं। तो अगर आप चाहते हैं, वैसे कोई इंपॉर्टेंट है नहीं, अगर आप चाहते हैं तो कमेंट करिएगा, मैं उन अलंकार को फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा, बट मेरे अकॉर्डिंग दैट्स इनफ, ठीक है। तो वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा भाई, शेयर करिए थोड़ा सा ताकि वीडियो थोड़ा सा लोगों तक पहुंचे। अगला चैप्टर कौन सा पढ़ना चाह रहे हो कमेंट करके बताना। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।